नमस्कार, मैं हूं मनोज सैनी। चुनाव की बात में आपका स्वागत है। लेकिन ये बात देवास शाजापुर लोकसभा क्षेत्र में मैं कर रहा हूं। इस वक्त देवास में हूं और बात सिर्फ देवास लोकसभा की नहीं होगी, बल्कि बात होगी पूरी लोकसभा की, क्योंकि ये राष्ट्र के चुनाव है, ये देश के चुनाव है। देश की तस्वीरें बहुत स्पष्ट करेंगे। दो पार्टियां मैदान में होती है मुख्यतः, congress और भारतीय जनता पार्टी। मोदी का चेहरा है और दूसरी तरफ rahul gandhi है congress के। लेकिन इस बीच में तमाम गठबंधन, इंडिया गठबंधन, एनडीए, सब कुछ दिखाई देते हैं। पर ये वो युवा वोटर्स हैं जो पहली बार कुछ इसमें वोट करेंगे, कुछ कर चुके होंगे और कुछ राजनीति की समझ भी अपने तरीके से रखते होंगे, जिसमें युवा भी हैं और युवतियां भी जिन्हें कहें, सभी युवा वोटर्स यहाँ मौजूद हैं। तो सबसे पहले आपसे ही शुरुआत कर देता हूं मैं, क्या करने वाले इस बार लोकसभा के चुनाव में और किस बात को सोचकर सरकार बनाएंगे?
राष्ट्रहित में ही मतदान होगा। सर्वप्रथम तो मेरा वोट राष्ट्रहित में होगा। दूसरी बात, जिस तरीके से इकोनॉमिक ग्रोथ हम देखते जा रहे हैं, भारत की इतनी ग्रोथ देखते जा रहे हैं, युवाओं के लिए जो स्कीम्स नई नई आ रही हैं, रोजगार को लेकर आ रही है, इन सब ग्रोथ को देखकर एक ही तरफ रुझान है।
हम्म।
तो राष्ट्र
तो लोग तो कह रहे हैं इस समय बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है, रोजगार के अवसर कम है।
मुझको ऐसा लगता है कि बेरोजगारी उन लोगों के लिए है जो पढ़ लिख कर भी उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं। जिनको अगर कुछ ना कुछ आता है तो वो कुछ ना कुछ करके रोजगार तो कर ही रहे। कोरोना में हमने देखा जिनके पास में जॉब चली गई है वो लोग भी कुछ ना कुछ अपना स्किल्स निकाल कर वही मोदी जी ने इम्प्लीमेंट करने की सोची है आगे कि स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स करें हैं, जिससे लोग अपनी स्किल डेवलप करें और रोजगार प्राप्त करें।
हम्म।
अब जो बैठे हैं उनके लिए तो।
हम्म। स्किल डेवलपमेंट की बात बहुत होती रही, क्या होगा इस बार के लोकसभा चुनाव में? हालांकि सब दोनों दल दिख रहे हैं, rahul gandhi न्याय यात्रा कर रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी भी सभाएं कर रहे हैं।
ये तो देश का बच्चा बच्चा भी जानता है कि हमें वोट rahul gandhi को देना है कि narendra modi को देना है। हमारा वोट राष्ट्रहित में होगा, धारा 370 पे होगा, राम मंदिर पे होगा, विकास पे होगा। और जो आप युवाओं के बीच में युवा उद्यमी के रूप में लोग निखल निखर के आ रहे हैं, तो हमारा वोट तो प्रधानमंत्री narendra modi जी को होगा।
तो मोदी के नाम पर वोट होगा या फिर दूसरे जो मुद्दे उसके नाम पर वोट होगा?
मोदी जी के नाम पे वोट होना मतलब विकास के साथ साथ होना, धारा 370 के साथ होना, राम जी के साथ होना, हर चीज तो मोदी जी से जुड़ी हुई है। मोदी जी मतलब देश का उन्नति है।
मोदी है तो देश की उन्नति है।
हमारा वोट इस बार रोजगार पर होगा। अभी देश के युवा बेरोजगार घूम रहे हैं, उनके ऊपर होगा, इसलिए congress की सरकार निश्चित रूप से आएगी, क्योंकि लगातार 10 सालों से narendra modi की सरकार है, युवा के पास कोई रोजगार नहीं है। शिक्षा के क्षेत्र में आप देखोगे तो शिक्षा के क्षेत्र में ब्यूरो बिल्कुल जीरो है अपना देश।
लेकिन वो दावा करते हैं कि रोजगार के नए अवसर, भारत इस समय सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने वाला है देश और दुनिया की।
ये तो सब झूठी बातें हैं, कोई रोजगार का अवसर नहीं है। हर, हर साल 2 करोड़ रोजगार देने का वादा किया था, कोई रोजगार का अवसर बिल्कुल भी नहीं है युवाओं के पास।
तो मुद्दा क्या बेरोजगारी रहेगा?
नहीं, राष्ट्रहित मुद्दा रहेगा।
और narendra modi जी के जो कामों को देखकर युवा इस बार वोट करेगा। बेरोजगारी कोई मुद्दा नहीं रहेगा।
तो राष्ट्रहित रहेगा मुद्दा।
narendra modi जी का काम जो है वो प्रभावशाली है और narendra modi जी एक बहुत प्रतिभा संपन्न योद्धा हैं। उन्होंने जो भारत के अंदर जो आतंकवादी लोग घुस रहे हैं, ये आप उनसे पूछिए, पहले वो बॉम्बे की ताज होटल तक घुस जाते थे, आज वो सोच भी नहीं सकते हैं कि भारत की तरफ वो आंख उठा के भी नहीं देख सकते हैं। ये आप रूस और यूक्रेन के युद्ध के माध्यम से आप जान सकते हैं कि भारत का जो तिरंगा उन्होंने इतना मजबूत कर दिया है कि जिस बिल्डिंग पर भारत का तिरंगा और जिस बस पर भारत का तिरंगा था वहाँ पे जरा सा भी एक खरोच तक नहीं आई उन युवाओं को, और वो लु-, युवा जो थे वो सही सलामत भारत देश की ओर वापस लौट कर आए।
लेकिन rahul gandhi कहते हैं कि चाइना की सीमाएं कमजोर पड़ गई है, congress का आरोप है जो जो मोदी दिखाते हैं वो दिखता दिखता तो है, दिखाते तो है, पर होता नहीं है।
ये तो आप देख रहे हैं दस साल में माननीय मोदी जी के नेतृत्व में देश कितना पावरफुल हुआ है। उस दस साल, आज दस साल से मोदी जी जब से आप देख रहे हैं कि बॉर्डर पर कहाँ कितना कुछ भी आ-, पहले आतंकवादी कितने घुस जाते थे, आज आतंकवादी एक भी दिख रहा है आपको?
हम्म।
कहीं से पहले दिल्ली में हंगामा होते थे, कहीं आतंकवादी मुंबई में घुस जाते थे, कहीं घुस जाते, आपको सुनने में आ रहा दस साल में कभी कुछ हुआ है ऐसा?
सीमाएं मजबूत हुई है,
सीमाएं मजबूत हुई है बिल्कुल, क्योंकि अभिनंदन जैसा व्यक्ति पाकिस्तान में जाने के बाद में इंडिया में फिर से आ जाता है, तो आप सोच लीजिए कि मोदी जी के नेतृत्व में सरकार कितनी उस प्रकार की मतलब गतिविधियों के साथ में कार्य कर रही है कि अभिनंदन जैसा व्यक्ति पाकिस्तान में होने के बावजूद फिर से अपने देश में सुरक्षित वापिस आता है।
तो ये तो वैसे भी रणनीति का हिस्सा होता है जब इस तरह की चीजें होती है, जो भी सरकार होगी।
तो इस प्रकार का ने-, इस प्रकार का नेतृत्व उन्हें दिया जाता है, कॉन्फिडेंस के साथ में वो उस प्रकार से कार्य करते हैं, उनके साथ में कंधे से कंधा मिलाकर प-, प्रधानमंत्री जी जाते हैं और उस प्रकार की गतिविधियों में उनके साथ हौसले के साथ काम करते हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें देखने में आती है और इसी को देखकर युवा वोट करता है कि मेरा देश आज पावरफुल बन रहा है।
तो देश पावरफुल बन रहा है, बात हो रही है राष्ट्र पावरफुल बन रहा है।
सीमाएं इतनी मजबूत हो रही है कि चालीस जवानों ने आत्महत्या करी थी। आरडीएक्स चार सौ किलो कहाँ से आया था ये पूछ लीजिए।
तो अभी भी ये मुद्दा है क्या 2000 पहले
ये इनके डीएसपी जो उस समय जांच में गायब थे, जिनके ऊपर जांच होनी थी, वो कहाँ है? और पुलवामा का इतना बड़ा हमला हुआ तो ये बोल रहे हैं कि वो हुआ, तो वहाँ पे अगर आप जाओगे कश्मीर या कहीं भी तो आप एक चाकू भी अगर ले जाके घूम घूम लोगे तो बड़ी बात हो जाती है। और वहाँ चार चार सौ किलो आरडीएक्स किसने बुलवाया?
तो पुलवामा के मुद्दे पर पिछली बार भी चुनाव हुआ था, ऐसा कहता है, मतलब लोग कहते हैं, तो फिर इस बार फिर वो मुद्दा आएगा।
कहाँ से आया? फिर इस बार वही मुद्दा रहेगा।
उनके डीएसपी ही गायब है जिन्होंने जिनके ऊपर जांच हुई थी, आज तक उनको भारत में भी है विदेश में है, उनको क्या दिया क्या नहीं दिया इनको कोई पता है?
जब जब congress शासन था, जब हमारे सैनिकों के सर काट के वहाँ पे फुटबॉल खेली जाती थी, आज 10 साल के शासन में ना तो आतंकवाद है, ना किसी की हिम्मत है कि भारतीय सीमा में घुस सके। हम घर में घुस के मारने की प्रवृत्ति में आ चुके हैं। हमारा सैनिक बल इतना मजबूत हो चुका है, हमारी पावर इतना मजबूत हो चुका है कि हम सैनिकों के अब दूसरों के घरों में घुस के मार रहे हैं, ना कि वो हमारे घरों में आ रहे हैं।
मोदी की बात होती, राहुल की बात होती, किसकी बात अच्छी लगती है? और यदि जिसकी भी बात अच्छी लगती है उस पांच बात मुझे बता दीजिए।
मुझे तो narendra modi जी की बातें अच्छी लगती है, क्योंकि जिस प्रकार अपना देश विकास की गति को तरफ बढ़ रहा है। आप आज रोड देख लें, देवास इंदौर का उज्जैन का रोड जो है वो नेशनल हाईवे है। आज पता नहीं चलता है हम उज्जैन चल जाते हैं। ऐसी तमाम योजनाएं, आयुष्मान योजना मोदी जी की है, प्रधानमंत्री आवास योजना मोदी जी की है, ऐसी तमाम योजनाएं जो मोदी जी ने निकाली है, ये सब योजनाएं प्रधानमंत्री मोदी जी ने निकाली है। ये कोई राहुल बाबा ने नहीं निकाली और ना राहुल बाबा ने कुछ करा है। तभी तो कांग्रेसी कांग्रेसी छोड़ के भाजपा के अंदर हर थोड़े दिन में आप देख रहे हैं कि चार कांग्रेसी आज भाजपा में आए, पांच कांग्रेसी भाजपा में आए। तो ये आई इसलिए रहे ना क्योंकि वहाँ विकास की बात ही नहीं हो रही है। वहाँ सिर्फ एक ही बात होती है कि राहुल बाबा को देखना है हमें। परिवारवाद तो खत्म करके समाजवाद का काम मोदी जी कर रहे हैं।
तो इस समय प्रधानमंत्री ने, मोदी ने ये नारा भी दे दिया है, मेरा परिवार मोदी परिवार।
मोदी परिवार।
परिवार बात का आरोप हमेशा लगता रहा है, वो फिर एक बार वही सब दिखाई दे रहा है।
सर परिवारवाद तो बस एक एजेंडा बना के, इनका काम एक एजेंडा बना लेना, जैसे अभी शक्ति शक्ति एजेंडा, इनका bjp वालों का पूरा काम ऐसा है कि हम पूरी भारत देश के वासियों को भ्रमित करना, ये अभी एजेंडा बना लिया। इनने इनसे पूछो अठारह परसेंट जीएसटी स्टूडेंट पे क्यों लगी, किस कारण लगी, खाने पे जीएसटी क्यों लगी, किस कारण लगी, क्या है ये? आपने जब rahul gandhi जी ने बोला था पेटीएम देश को बर्बाद करेगा, आज वो दस पाँच साल बाद आपके सामने आया, इस पे कोई नहीं बोल रहा।
पेटीएम जैसे मुद्दे हैं, वैसे इस मुद्दे को congress खूब उठा रही है, आपको लगता है कि ये सब गड़बड़ है?
देखिए, ऐसे कुछ गड़बड़ नहीं है। कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होते हैं, कुछ ऐप बनते हैं, कुछ चीज़ें बिगड़ती है, कुछ चीज़ें सही होती है। लेकिन आप ये देखेंगे कि जब से भारतीय जनता पार्टी का कार्यकाल आया है, उसमें डिजिटल इंडिया के माध्यम से जो डिजिटल हुआ है इंडिया, ये आप 2014 के पहले का कंपैरिजन कर लीजिए और आज 2024 का कंपैरिजन कर लीजिए, आज अपना देश कितने आगे बढ़ चुका है। आज न्यूज़ चैनल के माध्यम से पहले टीवी पर लोग कितना देखते थे और आज कितना देखते हैं। ये चीज़ें आज माननीय narendra modi जी जो कर रहे हैं वो एक देश को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
तो डिजिटल इंडिया की बात हो रही है, लेकिन वो पेटीएम की बात कर रहे
डिजिटल इंडिया ही नहीं, अ, देखा जाए तो भारत आज डिफेंस एक्सपोर्टर बन गया है। पहले हम सबसे बड़े इम्पोर्टर थे, आज देश एक्सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि आज मोदी जी ने सेमीकंडक्टर के लिए काम किया है।
हैं। हम्म।
साइंस टेक्नोलॉजी में आज के समय में ए, अगर हम यूपी की बात करें तो इंडिया की गवर्नमेंट में साइंस और टेक्नोलॉजी के मामले में आज सबसे ज़्यादा का, काम हो रहा है। चंद्रयान जो तीन है सबसे ज़्यादा जो सक्सेसफुल रहा है, तो इस मैं देखता हूँ कि जो साइंस और टेक्नोलॉजी है उसको इंडिया ने सबसे ज़्यादा प्रमोट किया है।
लेकिन ऐसा कहा जाता है कि चाहे इंदिरा गांधी का कार्यकाल रहा हो, बाकी जो भी प्रधानमंत्री रहे हों, वो कहते उस दौर से चलते आ रहा है, आपने क्या नया कर दिया?
जी नहीं, नया ऐसा किया है कि उन्होंने जैसे स्टार्टअप इंडिया चालू करा, तो आज जो है स्टार्टअप का माहौल आज देश में बना है। तो इस तरीके से जो डिफेंस है, जो कई सारे सेक्टर्स है जिसमें भारत पिछड़ा हुआ था, आज स्टार्टअप की वजह से उसमें इंपोर्ट कर, करने लगा है, वो एक्सपोर्ट करने लगा है वो।
तो स्टार्टअप के साथ इंपोर्ट की बात होने लगी है। आप कहते हैं रोजगार नहीं है, वो कह रहे हैं आजकल तो स्टार्टअप के जरिए इंपोर्ट होने लगा है।
पहले तो मैं आपको बता दूं, आप परिवारवाद की बात कर रहे हो, ये गांधी परिवार वो परिवार है जिनके परिवारों में शहीद लोग जितने हुए, दो दो तीन तीन प्रधानमंत्री शहीद हुए, उसके बाद भी वो नेतागिरी नेता नेतागिरी में है और उसके बाद देश के लिए आज भी अपना सब कुछ समर्पित करने के लिए तैयार है।
हम्म
अगर वकील का बेटा वकील बनता, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता, तो क्या नेता के बेटे को नेता बनने का अधिकार नहीं है? आप ये बताइए, क्या bjp में नेताओं पुत्र नहीं उतारे क्या? उन्होंने भी नेता पुत्र उतारे। तो इस इस विषय को आप अगर ऐसा करते हो तो bjp में भी कोई नेता पुत्र नहीं होना चाहिए।
हम्म
तो फिर परिवारवाद कैसे हो गया? congress में है तो क्या bjp में नहीं है क्या?
बताइए।
अगर योग्यता हो तो हम राहुल जी को भी हमारे देश का प्रधानमंत्री चुनने के लिए तैयार हैं, पर उस कारण उस उस लायक योग्यता भी तो होनी चाहिए ना। उनमें भाषण देते देते
योग्यता का माप होगा जब आप मौका देंगे, मौका ही नहीं दे रहे।
नहीं, भाषण भाषण देते देते भाषण भूल जाते हैं। अगर नेता का पुत्र नेता बने तो हम उसके लिए तैयार हैं वोट देने के लिए उनको, बाकी भाषण भी तो इस तरह का होना चाहिए।
बिल्कुल भाषण की बात हो रही है, लेकिन जी
भाई साहब, एक ऐसा है कि कई एक तरफ rahul gandhi जी बोल रहे हैं कि भारत जोड़ने की बात, दूसरी तरफ वो बोल रहे हैं कि शक्ति को तोड़ने की बात, तो आप क्या क्या चाह रहे हैं?
हम्म, हम्म। तो शक्ति का मुद्दा जो आ, मतलब ये माना जाए कि शक्ति, जो आप लोग भी शक्ति है, तो क्या ये मुद्दा आगे चलकर बड़ा मुद्दा बनने वाला जो आप कह रहे हैं?
बिल्कुल बड़ा मुद्दा बनेगा, क्योंकि वही एक तरफ हमारे मोदी जी है जो 33% हमें आरक्षण देने की बात कर रहे हैं और वो शक्तियों को तोड़ने की बात कर रहे हैं, तो आप क्या क्या चाह रहे हैं?
वो कह रहे हैं गलत इंटरप्रिटेशन हुआ है, rahul gandhi कह रहे हैं मैं ऐसा नहीं कर रहा था।
नहीं, ये ऐसा ही हुआ है।
सर, congress में सीधा सेट ये है कि यहाँ इन्होंने देखिए, एक तो इन्होंने हमारे जो नेता हैं उनके पीछे एक प्रोपेगेंडा तैयार करने के लिए कि इनको गलत बताना मतलब बताना, और दूसरी चीज़ ये है कि आप हमारे जो नेता है वो साफ छवि और स्वच्छ छवि के नेता है।
जी
उनको एक, जी हाँ, उनको एक चीज़ नहीं आती, छल और झूठ।
rahul gandhi,
छल और झूठ नहीं आता।
rahul gandhi को छल कपट कुछ नहीं आता।
ये पूरी दुनिया देख रही है कि कितना छल कपट में जी रहे हैं। चुनाव आते ही मंदिर पहुंच जाते हैं, बड़े बड़े वादे करते हैं और उसके बाद जाके फिर मस्जिदों में जाके खैरात बांटते हैं। तो rahul gandhi से बड़ा ड्रामेबाज इस पूरे देश में कोई नहीं है। जितनी जल्दी हो सके उनको ये देश छोड़ के जाना चाहिए। पूरी congress भाजपा मय होगी।
नहीं, लेकिन वो तो कहते कि वो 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 कहते वो कहते
छल कपट नहीं, rahul gandhi को कुछ नहीं आता है। rahul gandhi को कुछ आता ही नहीं है। छल कपट तो बहुत दूर की बात है, rahul gandhi को कुछ नहीं आता है।
लेकिन वो ड्रामा,
केवल वो गांधी है इसीलिए चल रहा है, गांधी नहीं होते तो नहीं चलते।
अगर वो इतने
वो कहते
योग्यता
प्रतिभा संपन्न होते तो पिछली बार दो loksabha से वो चुनाव नहीं लड़ते, उन्होंने अमेठी और वायनाड से चुनाव लड़ा था। और narendra modi जी का कहना है कि पूरे भारत की loksabha में से,
प्रधानमंत्री narendra modi जब पहली बार चुनाव लड़े तो एक, एक जगह गुजरात से और बनारस दोनों जगह से चुनाव लड़े थे।
तो वो वो तो प्रतिभा संपन्न नहीं, वो तो कह रहे हैं कि आप पूरे भारत के अंदर मुझे कहीं से भी loksabha chunav लड़वा दो, कहीं से भी, जहां से हम नहीं जीत सकते वहां से भी आप loksabha chunav लड़वा दो।
आप क्या चाह रहे हैं, rahul gandhi को अमेठी जाना चाहिए?
अभी rahul gandhi जी भारत जोड़ो, अभी अभी rahul gandhi जी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, पूरे भारत में घूम रहे हैं।
बिल्कुल जाना चाहिए।
उनको कायदे से चीन, तिब्बत, म्यांमार, भूटान, बांग्लादेश, ऐसी जगह, ऐसी जगह उनको भारत जोड़ना चाहिए। जो भारत पूर्व में टूट चुका है, जो भारत पूर्व में टूट चुका है, उस भारत को जोड़ने की बात कीजिए, उस भारत को जोड़ने की बात कीजिए।
अब की बार चार सौ पार।
सर, देश का जो युवा और नौजवान है वो ऐसा भ्रमित है जैसे आपने मूवी देखी होगी मुन्ना भाई, वो सर्किट से पूछता है क्या भाई दिखता है तो दिखता है, यहाँ कोई भी कुछ नहीं, कुछ को कोई नहीं मालूम।
हाँ।
वहां से उन्होंने बोल दिया क्या कि आज शक्ति पे बोलना है तो कोई को भी कुछ नहीं मालूम, बस शक्ति पे बोलना है। क्या टॉपिक पे बात करी उनने, क्या शक्ति का मीनिंग है, क्या है क्या नहीं है, वो नहीं। मोदी जी ने बोला शक्ति तो शक्ति। आज रामायण में कोई दोहे मोदी जी ने बोल दिया ये सर्वश्रेष्ठ है, तो वो इतने साल से हमारे हिंदू धर्म में, हिंदू धर्म में इनके कोई कॉपीराइट कॉपीराइट नहीं है, कोई इनके कॉपीराइट नहीं है।
तो ऐसा कौन सा ऐसा
भगवान हमारा जाना भी अधिकार है, सब कुछ है। उसके बाद भी ये कहते हैं कि राहुल rahul gandhi मंदिर गए, मस्जिद गए, ये हमारा निजी मामला है, हमारा मन है, मैं हमारी आत्मा है जिसपे।
मैं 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 मेरा मैं, मैं, मेरा मेरा ये कहना है कि वो यदि इस बात को इन तक पहुंचाने में सफल हो रहे तो congress में क्यों पीछे छूट रही, कहाँ गड़बड़?
सर congress का सबसे विफल थी जो आजकल जो मीडिया है वो आजकल इतना खुल के नहीं बताना चाहती है।
कि मैं तो खुल के बात कर रहा हूं आपसे।
नहीं, मैं आ, आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो सर मीडिया है अभी बड़े बड़े पत्रकार मीडिया कार्यों ने फोटो खींचा है मोदी जी के साथ, अब वहाँ पे वो क्वेश्चन भी क्रॉस क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, पर कि नहीं, जो जितना सिस्टम में लिखा था उतना बात करी।
हाँ।
उसके बाद एक अपन ये पे लेते हैं, जैसे इनने बोला हमने चाइना की बॉर्डर को वो करा, अपने टाइम इन युवाओं ने जो भाजपा के लोग थे जब इनने चाइना का विरोध करा था, आज बड़ी बड़ी गुजरात में कंपनियों में चाइना का माल नहीं आता।
हम्म।
आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ सर,
मैं जवाब ले लूं आपका, बताइए। चाइना का माल वो तो कह रहे हैं हर जगह दिख रहा है, बात कर रहे हैं बस।
अधिकतर जो चाइना का माल लाते हैं वो अधिकतर कांग्रेसी ही यूज़ कर रहे हैं। आप देख रहे होंगे कि जहाँ पे जैसे भैया ने हमको बोला भारतीय जनता पर जो यूज़ करने की बात है, क्योंकि चाइना एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है, वहाँ पे चीज़ें बनती हैं, तो यदि किसी देश में चीज़ें बनती है, हमारा देश अभी उस चीज़ से पीछे है।
लाने वाली तो सरकार भारतीय जनता पार्टी की है, केंद्र की सरकार मोदी की सरकार है।
हम खुद उस चीज़ को, जैसे आईफोन है तो आईफोन से चाइना में मैन्युफैक्चर होता है, पर अब इंडिया में भी उसकी ब्रांचेस डल रही है ना, तो धीरे धीरे किसी चीज़ को ख़त्म करेंगे, एकदम किसी चीज़ खत्म नहीं हो सकती।
क्या दस साल में ही सिर्फ चाइना का माल आया क्या? उसके पहले चाइना का माल इंडिया में नहीं आता था? सत्तर सालों में चाइना का माल इंडिया में नहीं आता था क्या?
पर विरोध करने के बाद में, विरोध करने के बाद में इन लोगों ने किसी उस चीज़ को भारत में चालू करने की कोशिश नहीं करी।
तो विरोध
हम कम से कम चालू करने की कोशिश तो कर रहे हैं, नए प्लांट डल रहे हैं, बाहर से लोगों ने भारत में आके यहाँ पे
ये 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 अब सत्तर साल की बात कर रहे हैं, सत्तर साल की सर, सर सत्तर साल की बात कर रहे हैं, दस साल में सब चीजें टेक्नोलॉजी आ गई क्या?
सत्तर साल की चीजों को
आप भी आज कोई सी भी पीढ़ी बनाते हैं तो पीढ़ी बच्चे से लेके बड़ी होती क्या दस साल में इनके पास टोटल चीज आ गई क्या? आज इनने पूरे देश में सब प्राइवेटाइजेशन करा है, सब कुछ इनने गलत करा, बस लोगों को भ्रमित कर रहे हैं धर्म के मुद्दे पे, बस ये राम मंदिर।
तो निजीकरण के मुद्दे पर लोग भ्रमित हो रहे हैं, धर्म के मुद्दे।
आज आज इनके सांसद से पूछो कितना विकास करा देवास विधानसभा में, गिना दे। मैं कहता हूँ, मैं ये गिना दे, एक, एक भी कॉलेज भी बता दे।
फिर जनता विश्वास क्यों नहीं कर रही?
ये ये सर ये सर कोई ब्रिज उद्घाटन किया, ये तो चुनाव आ गया, अभी तो दो रुपए कम भी कर दिए पेट्रोल पे, इतने सौ रुपए कम तो टंकी पे कर दिए, पहले नहीं कम हो रहे थे क्या ये?
भैया जो बोल रहे हैं कि मोदी जी ने क्या विकास करा, भैया 2014 के पहले लाइट कितनी बजे तक आती थी घर में? आप एक बार ये भी तो सोचो, आप एक बार सोचो कि 24 घंटे का दिन होता है, 24 घंटे का दिन होता है, उसमें से 8 घंटे आपको लाइट मिलती थी।
हाँ,
आज गांव-गांव चले जाओ, आपको 24 घंटे में 24 घंटे पूरी लाइट मिलती है। तो क्या विकास देख रहे हैं आप?
किसके
केवल लोगों को भ्रमित करना। सोलर पैनल एक किलो वाट सत्तर साठ एक लाख बीस हजार का मिल रहा है, उस पर साठ हजार की सब्सिडी मिल रही है। साठ हजार में आज योजनाएं लग रही है, हर घर में सोलर पैनल लग गया जिससे बिजली का बिल कम होगा, है ना। देश दिन पे दिन प्रगति करता जा रहा है।
congress ने कुछ नहीं किया,
congress ने करा, उनके तो प्रधानमंत्री कहते थे कि हमने एक रुपया पहुंचाया, यहाँ पे पच्चीस पैसे पहुंचा। इंदिरा गांधी आवास योजना में आप यहाँ से निकलेंगे, प्रधानमंत्री आवास योजना के हर गली में आपको घर मिलेंगे।
वो कह रहे हैं आपने पंद्रह करोड़ पहुंचाने की
पहले इंदिरा गांधी आवास योजना के तो कुछ भी घर नहीं मिले,
पच्चीस पच्चीस हजार से स्टार्ट हुआ था आज़ादी के समय से, पच्चीस हजार से, और आज के समय में उस पच्चीस हजार को आपके ढाई लाख से कंपेयर करोगे तो पाँच लाख से ऊपर जाएगा। पच्चीस हजार स्टार्टिंग में देती थी congress गवर्नमेंट।
इंदिरा इंदिरा भवन के लिए
जी सर।
किसी को नहीं, सब खा गए नेताओं के जेब में। जितने भी आवास योजना है घर है नेताओं की जेब में।
इनके ही प्रधानमंत्री ने बोला था कि मैं एक रुपया भेजता हूँ तो नीचे पच्चीस पैसे आते हैं। आज हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं मैं सौ रुपये भेजता हूँ तो सौ रुपये ही नीचे जाते हैं। तो भ्रष्टाचार नहीं है।
भ्रष्टाचार नहीं है मतलब। आधी आबादी को लेकर बहुत बात होती है, क्या सरकार वो कर पाने में सफल रही जो महिलाओं को मिलना चाहिए था?
मुझे काफ़ी हद तक लगता है कि सरकार उसको पाने में सफल रही है, क्योंकि जैसे कि दीदी ने बताया था कि तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की जो बात करते हैं वो बाकायदा मिल रहा है। हम अलग अलग जगह देखते हो समानता की बात होती है। इवन अगर देखा जाए तो अभी जो सड़कों पे आपको ई रिक्शा दिखाई दे रही है, उसमें आपने कई जगह देखा होगा कि महिलाएं हैं वो भी ड्राइवर है, मतलब कहीं ना कहीं समानता की अगर आप बात बोलेंगे या बोलेंगे कि महिलाओं को कहीं ना कहीं जो मिल रहा है सम्मान वो हमें देखने को मिल रहा है।
क्या बदलाव देखते हैं खासकर आधी आबादी महिलाओं के लिए?
महिलाओं के लिए बहुत काम हुए हैं और पहले महिलाएं कितनी ज़्यादा सुरक्षित थी congress के टाइम में, ये हम सब लोग जानते हैं। अभी प्रेजेंट टाइम में कुछ एक दो मामले हैं तो वो उसको लेके मुद्दा बना दिया जाता है। अब सरकार तो ऐसा नहीं कि हर जगह पहुंच जाएगी। बहुत सारे मतलब एरियाज ऐसे थे यूपी के अंदर कि वहाँ महिलाएं सुरक्षित घूम भी नहीं पाती थी।
अभी दोनों गारंटी की बात कर रहे हैं। देखिए rahul gandhi भी अब कह रहे हैं, rahul gandhi ने भी अपनी गारंटियां दे दी, महिलाओं के लिए अलग गारंटी है, युवाओं के लिए अलग गारंटी है, प्रधानमंत्री मोदी की भी गारंटी है। किसकी गारंटी पर विश्वास है?
भारत देश पूरे भारत का प्रत्येक नागरिक जानता है,
मोदी है तो मुमकिन है, मोदी है तो मुमकिन है। मोदी की गारंटी पर पूरा पूरा भरोसा।
मोदी की गारंटी,
मोदी जी गारंटी है, मोदी
गारंटी।
मोदी की गारंटी पे गारंटी।
इतनी गारंटी दी है। पहले हमारे जो सेना के जवान थे उनको ए के फोर्टी सेवन चलाने के लिए रोक दिया जाता था, अनुमति लेना पड़ती थी केंद्र सरकार से उनको आतंकवादियों को फायर करने के लिए। लेकिन आज मोदी ने इतनी गारंटी दे रखी है कि अगर कोई सीमा पर अगर खड़ा हो जाए और अगर भारत की तरफ आंख उठा के देख ले तो आप उसको छलनी छलनी कर दो।
सर ये ये सर अभी इनने बोला है क्या क्या मोदी की गारंटी, Madhya Pradesh के किसानों ने देख लिया, सत्ताईस सौ रुपए की मोदी की गारंटी थी किसानों को देने की, आज बाईस आज बाईस सौ रुपए और उसमें डेढ़ सौ और बढ़ा के इनने बोला क्या क्या तेईस सौ चौबीस सौ होगी। ये इनकी गारंटी है। ये किसान को एकदम जड़ से खत्म करना चाहते हैं, बड़े बड़े उद्योग उनको बताओ ये देना चाहते हैं, बढ़ावा दे रहे हैं सर, ये तो बड़े बड़े दे ही रहे।
उद्योगपतियों को बढ़ावा देना चाहते
ये अभी
congress सरकार में क्या रेशियो था जरा इनसे पूछिए आप। किसानों का मुद्दा तब भी तो था, तब भी तो किसानों का मुद्दा था, अब अब है तो ये पॉइंट बना रहे हैं।
congress सरकार में किसानों को यूरिया के लिए चार चार दिन लाइन में लगना पड़ता था और आज दो घंटे में और आज दो दो घंटे में मिल जाती है इधर साथ में ही वेयर हाउस है। मेरे को मालूम है, मैं दिलवाता हूँ सुबह सुबह ही रोज सबको।
सर ये किसानों की बात कर रहे हैं, इनने गारंटी दी थी किसानों का कर्जा माफ करने के लिए, किसी के डेढ़ डेढ़ सौ रुपये माफ हुए किसानों के।
हाँ।
ऐसे माफ
क्या क्या लग रहा है आप लोग सब आधी आबादी में आते हैं, मैं जिसका जिक्र कर रहा आपने शक्ति का जिक्र भी किया, लेकिन कौन सी, rahul gandhi भी कह रहे हैं कि हम आधी आबादी की गारंटी ले रहे हैं, मोदी भी कह रहे हैं गारंटी ले रहे हैं।
सर मैं आज से बताती हूँ कि जब congress का शासन था, हम भी उसी शासन में कहीं ना कहीं बड़े हुए। रात के 10 बजे बाद घर से बाहर निकलने में हमारे ही माता पिता कहते थे कि डर लगता है, लेकिन आज ये है कि हम रात के अगर 2 बजे भी घर जाते तो हम सेफली घर पहुंच पाते और जाते भी है। और हम तो छात्र है, इंदौर से कई बार अकेले घर आते हैं, तो हम हमें तो मोदी है तो मुमकिन है।
मोदी है तो मुमकिन है, वो कह रहे हैं मोदी है तो सब कुछ मुमकिन है।
सब मोदी है तो कुछ भी मुमकिन नहीं है। मोदी ने पंद्रह लाख की गारंटी, दो लाख जॉब की, सबकी गारंटी दी थी, दो करोड़ जॉब की।
मोदी जी ने पंद्रह लाख की गारंटी नहीं दी थी।
मोदी मोदी है सब फेल है।
मोदी जी ने इतना बोला था कि इस देश के अंदर इतना काला धन है कि प्रत्येक प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक व्यक्ति के खाते में अगर पंद्रह लाख रुपए डाल दिए जाए, इतना काला धन है, ऐसा बोला था मोदी जी ने।
मोदी के दस साल पकड़ ले इधर इधर तू काला मेरी बात।
क्या? हाँ, ऐसा नहीं बोला खाते में डाल देंगे।
आज भारत के अंदर, पूरे दुनिया के अंदर अठारह सौ इक्यासी में सोलर पैनल आई, जो इनने बात करी हमारे भैया ने।
अरे काला धन मुद्दा।
उसके बाद सत्तर साल congress ने राज करा, एक बार भी सोलर पैनल की बात इनने सत्तर साल में नहीं करी। आज हमारे दस साल के शासनकाल में और आने वाले जो प्लस पाँच हो रहे हैं उसमें नाइन्टी परसेंट देश के अंदर सोलर पैनल आएगी और घर घर पहुंचेगी। और चाइना के माल
तो मुद्दा विकास के नाम पर होगा कि राम के नाम पर होगा?
राम के नाम पर, इनके हिसाब से तो राम के नाम पे हम,
मंदिर का मुद्दा था जो हमने पूर्ण करके दिखाया है, हमारी सरकार ने पूर्ण करके दिखाया है। आज भव्य राम मंदिर बना है, अगर इनके नेता इनको आज्ञा दे तो ये दर्शन करने जा सकते हैं और राम भगवान के।
मैं मैं आपसे मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि हम राम मंदिर के दर्शन, हमारे नेता आज्ञा दे, ये हमारी आस्था का केंद्र है। हम आज आपने आज आज bjp bjp को bjp ने आज देश में ऐसा माहौल बना दिया कि एक टाइम विपक्ष पक्ष विपक्ष एक दोस्त रहता था, आजकल दुश्मन की नजर देखता है, जैसे पाकिस्तानी।
नहीं, लेकिन विपक्ष विपक्ष इसलिए भी कमजोर हो रहा है कि आपके लोग आपके लोग छोड़कर जा रहे हैं वहां पर, सुरेश पचौरी जैसे लोग चले गए। फिर
ईडी, सीबीआई सब कुछ इनके हाथ में।
ईडी ईडी सीबीआई दो लंगा
अभी तो ये अभी बॉन्ड आया है, ये कहाँ से आया है ये कुछ बत, बता नहीं सकते।
इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात कर रहे हैं।
हाँ, ये खुद भ्रमित है, ये अपने को क्या बता रहे सर? ये अब पाकिस्तान से ले ये राम की बात करते, वो जो बीफ कंपनियों से चंदा लेके आए ये।
पाकिस्तान तक से ले आए हैं हमने चंदा मांग के, बीप कंपनियों से चंदा लिया, बीप कंपनियों से चंदा लिया, उसका
तो आप ईडी से क्यों डर रहे हो?
वो कह रहे हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड में आपने बीप कंपनियों से पैसे ले लिए।
नहीं, आप ये भैया कह रहे हैं कि ईडी से कांग्रेसी नेताओं डर डर के bjp में आ रहे हैं, मतलब कांग्रेसी नेताओं ने उस समय भ्रष्टाचार करा है।
नहीं, इलेक्ट्रल बॉन्ड एक बड़ा मुद्दा इस समय चल रहा है।
एक समय ऐसा था जब congress की सरकार हुआ करती थी, तब bjp की सरकार सत्ता में नहीं थी। तब उस समय आदरणीय अटल जी ने कहा था एक समय ऐसा आएगा जब congress की सरकार पूरे भारत में कहीं भी नहीं रहेगी और पूरा भारत देश हंसेगा उस पर। और आज वही वही मौका, वही चीजें देखने को मिल रही हैं यहाँ पर।
इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात नहीं कर रहे हैं आप, वो बड़ा आरोप लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड के नाम पर लाखों करोड़ों का खेल हो गया।
सर ये तो बोलने की बात है, आरोप सिद्ध नहीं हुआ है। आरोप तो मैं अभी इन पे लगा दूं कि इनने बहुत कुछ लिया है, पर आरोप सिद्ध हो।
आपको लगता है इलेक्ट्रल बॉन्ड पर बड़ा घोटाला हो गया?
क्या है ना कि जब कुछ जब कुछ साबित नहीं कर पाते तो सिर्फ वो बोलते हैं ना मियाँ मिट्ठू बनना, तो वही काम congress के लोग कर रहे हैं।
ऐसे कुछ नहीं है वो बोल रहे हैं। बताइए, आपके पास कोई मुद्दा नहीं।
सर ये जैसे अभी कोई राजीव गांधी, कोई इंदिरा गांधी नहीं है जो 400 पार हो जाएगी। ये बस इनको भ्रमित कर दिया, एक वो एक वो एक बजाने का दे दिया, क्या क्या बजाओ 400 पार 400 पार, कुछ नहीं होना है। कोई राजीव गांधी चाहिए, इंदिरा गांधी चाहिए और rahul gandhi चाहिए उस जगह पे।
congress कितने पार जाएगी? congress कहाँ रहेगी?
सर इस बार congress मतलब महागठबंधन इंडिया अलायंस सर 280 सीट से सरकार बनाएगा।
चोर भाई भाई, सारे विपक्ष चोर चोर है, इसलिए भाई एक हो गए। उनको मालूम है कि हम मोदी जी को नहीं हरा पाएंगे।
आपके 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 यहाँ आपके यहाँ विपक्ष, आपके यहाँ बहुत सारे लोग आए तो वो सब एक है, वो सब अच्छे साहूकार है।
जो राष्ट्रवाद के साथ जुड़ना चाहता है, जो राम के साथ जुड़ना चाहता है, विकास के साथ जुड़ना चाहता है, उन सबका स्वागत है।
<laughs> ये तो इनकी नीति नियम निर्धारित है ना पहले से, क्योंकि इनके इनके समय में कौन सा घोटाला नहीं हुआ? चारा घोटाला, कोयला घोटाला, बड़े बड़े सारे घोटाले इनके समय में हुए। और आज आप बोलते हो कि ईडी और सीबीआई आप मिसयूज कर रही है गवर्नमेंट, तो ऐसा थोड़ी ना हो सकता। जब आपने गलत किया तो आपको भुगतना पड़ेगा।
तो ईडी सीडी का इस्तेमाल नहीं हो रहा है, वो कह रहे हैं इसलिए दबाने में लोग ज्वाइन कर रहे हैं।
अरे भैया तो शासन क्यों करता है? आ, कल आप ही आरोप लगा दो कि इधर घोटाला हुआ, सरकार कुछ नहीं कर रही, फिर क्या करोगे आप?
चलिए,
जय शाह की कंपनी छह महीने में सोलह हजार गुना बढ़ जाती है। ये घोटाला कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, जरा जवाब दे भाई साहब।
इसका दे सकते हैं क्या आप इसका प्रूफ?
जय शाह की कंपनी हमें
और दूसरा इलेक्ट्रल बॉन्ड पर मैं कहना चाहूंगा, भाजपा को 6000 छः हजार करोड़ का इलेक्ट्रोल बॉन्ड मिला और भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में बहुत सारी सीटों पर राज करती है और आप बाकी विपक्षी पार्टियों का इलेक्ट्रोल बॉन्ड देखेंगे तो दस हजार करोड़ के ऊपर जाएगा। तो आप जरा तुलना करें तो तथ्यात्मक तौर पर तुलना करें, छह हजार करोड़ और बहुत सांसद, जिसके 300 से ज्यादा सांसद हो, जिसके विधायक हजार से ऊपर हो, तो उससे 6000 करोड़ का अगर इलेक्ट्रोल बॉन्ड मिलता है तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी आप कंपेयर करेंगे तो आपको बिल्कुल आंकड़े अच्छी तरीके से मिलेंगे।
जी,
प्रधानमंत्री के नाम से इलेक्ट्रो बॉन्ड लेके आ रहे देश के नाम पे क्या अब बीफ कंपनी के पैसे लेके आ रहे हैं आप जमाने से पैसे लेके आ रहे हो, आप बस भ्रमित करते हो लोगों को। आपका क्या काम इलेक्ट्रो बॉन्ड
बिरयानी के साथ साथ चंदा।
एक लाइन में बता दीजिए सरकार किसकी बनाएंगे?
भारतीय जनता पार्टी मोदी
India alliance, India alliance बनेगी,
congress, congress की बनेगी, congress की।
इंडिया अलायंस।
तो चुनाव की बात में तमाम सारी बात होती है, बात विदेश नीति की होती है, बात इलेक्ट्रल बॉन्ड की होती है, बात होती है rahul gandhi की, बात प्रधानमंत्री मोदी की, लेकिन इन युवाओं के मन में क्या है वो भी आप समझ रहे होंगे। तो देवास शाजापुर से चुनाव की बात में इतना ही। मुझे और मेरे सहयोगी अश्विनी को दीजिए इजाजत। बने रहिए बंसल न्यूज पर। नमस्कार।